नमस्कार, मैं प्रिया, पटना न्यूज में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं पटना की ग्यारह प्रमुख खबरों को। जल्द ही पटना से लोकमान्य तिलक टर्मिनल और Durg के लिए चलेगी special train. होली का त्योहार आने में अब बस कुछ ही दिनों का समय रह गया है। ऐसे में होली के मौके पर घर लौटने वालों की संख्या भी ट्रेनों में बढ़ती जा रही है। यात्रियों की इसी भीड़ को देखते हुए पूर्व मध्य रेल की तरफ से special ट्रेनों के चलाने की घोषणा कर दी गई है। रेलवे की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार पटना से लोकमान्य तिलक टर्मिनल और Durg के लिए special train चलाया जाएगा। पूर्व मध्य रेल के सीपीआरओ वीरेंद्र कुमार ने इस बात की जानकारी दी है। साथ ही उन्होंने बताया है कि special train के चलाए जाने से दूसरी ट्रेन में यात्रियों का दबाव कम होगा। यात्रियों की सहूलियत के लिए ही ट्रेन अलग अलग स्टेशन से अलग अलग तारीख में चलाई जाएगी। Patna Airport पर बनेगा पांच aerobridge. Patna Airport पर यात्रियों के बढ़ते दबाव को देखते हुए इसका विस्तार किया जा रहा है, जिसके तहत ही वर्तमान समय में एयरपोर्ट टर्मिनल का निर्माण हो रहा है। उम्मीद है कि इसका निर्माण कार्य साल 2023 के December में पूरा हो जाएगा। इस बीच नए टर्मिनल भवन के लिए 15 करोड़ से पांच aerobridges भी बनाए जा रहे हैं, जिसका निर्माण इंडोनेशिया की कंपनी करेगी। वर्तमान समय की बात करें तो यात्रियों को गेट से बस के माध्यम से फ्लाइट तक पहुंचाया जाता है, लेकिन इसके बन जाने से यात्री सीधा फ्लाइट तक पहुंच सकेंगे। राजधानी में शराब कारोबारियों पर बाइक से नकेल कसेगी ALTF की टीम। होली का त्योहार आते ही बिहार में शराबबंदी कानून की धज्जियां उड़ने की उम्मीद जताई जा रही है। हालांकि उम्मीद भी यही है और प्रमाण भी यही मिल रहे हैं, इसीलिए राजधानी पटना में खास चौकसी बढ़ाई गई है। इसी को ध्यान में रखते हुए पटना के जिला अधिकारी ने 20 बाइक के साथ ALTF की टीम को बीते दिन रवाना किया। इस दौरान पटना कलेक्ट्रेट चंद्रशेखर सिंह ने के साथ मद्य निषेध और उत्पाद विभाग पटना के सहायक आयुक्त किशोर प्रसाद सिंह और पटना ट्रैफिक एसपी अनिल कुमार शामिल रहे। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार ALTF की यह टीम पटना की सड़कों और गलियों में बाइक से गश्त भी करेगी। पटना के डीएम चंद्रशेखर सिंह की माने तो इससे शराब कारोबारियों में भय होगा और शराब के कारोबार पर रोक लगेगा। Bihar State Power Holding Limited को मिली जीत। Bihar State Power Holding Limited ने पटना जिला सीनियर डिवीजन क्रिकेट लीग में राजवंशी नगर सीसी पर पांच रन की जीत हासिल की है। यह जीत सिद्धांत विजय के पैंसठ रन और तुषारकांत के तैंतालीस रन और कप्तान सुनील कुमार सिंह के चौंतीस रन देकर तीन विकेट लेने के शानदार खेल के बदौलत ही मिली है। वहीं राजवंशी नगर सीसी की तरफ से श्लोक ने सड़सठ रन और अतुल ने तैंतालीस रनों की शानदार पारी खेली और अपनी टीम को जीत दिलाने में असफल रहे। आपको बता दें कि इस खेल का आयोजन ऊर्जा स्टेडियम में किया गया था। आइडिया है तो फंड की नहीं होगी कमी। यदि आपके पास किसी भी उत्पाद के इनोवेशन का आइडिया है तो उसे जमीन पर उतारने के लिए अब आपके पास फंड की कोई कमी नहीं होगी, क्योंकि इसके लिए सरकार आपकी पूरी पूरी मदद करने वाली है। इतना ही नहीं, इसके लिए आपको तकनीकी कार्यालय, फंड या कागजात को दुरुस्त करने में विशेषज्ञ हर समय मदद भी करेंगे। विज्ञान और प्रौद्योगिकी में अनुसंधान और उद्यमिता को बढ़ावा देने के लिए भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान में तेरह से पंद्रह मार्च तक देश के बड़े स्टार्टअप और इनोवेशन के विशेषज्ञ शिरकत करेंगे। आईआईटी के संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए तकनीकी विकास बोर्ड के सचिव राजेश कुमार पाठक ने इस बात की जानकारी दी है। Patna Womens College का पाठ्यक्रम होगा समृद्ध। Patna Womens College में IQAC सी द्वारा नैक ग्रेडिंग पर कार्यशाला आयोजित की गई। कार्यशाला के दूसरे दिन लोयोला कॉलेज चेन्नई के पूर्व प्राचार्य फादर जोसेफ जेवियर ने नैक ग्रेडिंग प्रणाली पर चर्चा की। उन्होंने छात्रा, शिक्षक, नियोक्ता और पूर्ववर्ती छात्र की प्रतिक्रिया को चार महत्वपूर्ण स्तंभ बताया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इस दौरान नैक ग्रेडिंग में अंक बढ़े, इसके लिए पाठ्यक्रम को समृद्ध करने पर जोर दिया गया। कॉलेज में नैक ग्रेडिंग प्रणाली के विषय पर छह दिवसीय क्षमता विकास कार्यशाला का आयोजन भी किया जा रहा है। IGIMS में 118 युवा शल्य चिकित्सकों को दी जाएगी ट्रेनिंग। IGIMS में जल्द ही एक नई ट्रेनिंग की शुरुआत होने वाली है, जिसके तहत 118 शल्य चिकित्सकों को लेप्रोस्कोपी विधि की ट्रेनिंग दी जाएगी। इस बाबत बीते दिन IGIMS में असीवा association of minimal access surgeon of India skill course का आयोजन किए जाने की जानकारी दी गई। इस दौरान डॉक्टर मनीष मंडल ने बताया कि इस बार फेलोशिप कोर्स का आयोजन संस्थान के सर्जिकल गैस्ट्रोलॉजी विभाग में किया गया है। सबसे खास बात यह है कि इस कोर्स में बिहार, झारखंड, दिल्ली, गुजरात, कर्नाटक, केरल, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, तेलंगाना, त्रिपुरा, उत्तर प्रदेश और पश्चिम बंगाल के शल्य चिकित्सकों ने अपना निबंधन कराया है। राजधानी पटना में कोविड 19 के मामलों में जारी है गिरावट। बिहार की राजधानी पटना में कोविड 19 के मामलों की संख्या में गिरावट जारी है। वहीं बिहार भर की बात करें तो बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 16 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद बिहार में एक्टिव मरीजों की संख्या संतानवे पर पहुंच गई है। वहीं राजधानी पटना की बात करें तो बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर तीन मामलों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, जिसकी पुष्टि एक लाख एक हजार तीन सौ सात सैंपल की जांच के बाद हुई। पाटलिपुत्र एग्जॉटिका और महाराजा कॉम्प्लेक्स की होगी नीलामी। जल्द ही राजधानी पटना के पाटलिपुत्र एग्जॉटिका और महाराजा कॉम्प्लेक्स की नीलामी होने वाली है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार पटना नगर निगम शहर के बड़े बड़े मॉल्स और होटल को लेकर बड़ी कार्रवाई की तैयारी है। इसको लेकर नगर निगम की करोड़ों के होल्डिंग टैक्स बकाये को लेकर शहर के ऐसे ही पंद्रह बड़ी चर्चित संपत्तियों को चिन्हित किया गया है, जिनकी ही अब नीलामी होने वाली है। साथ ही जल्द ही जब्ती का काम भी शुरू होने वाला है। आपको बता दें, नगर निगम की तरफ से जारी किए गए सूची में hotel Pataliputra Exotica, Patna station स्थित महाराजा कॉम्प्लेक्स और होटल पाटलिपुत्र निर्वाण विस्कोमान कॉलोनी जैसे बड़े नाम शामिल है। एनएसएमसीएच बिहटा में किडनी दिवस पर हुआ सेमिनार। बीते दिन किडनी दिवस के मौके पर एनएसएमसीएच बिहटा में सेमिनार का आयोजन किया गया, जिसके तहत ही बिहटा के अमहारा स्थित नेताजी सुभाष मेडिकल कॉलेज सह अस्पताल में विश्व किडनी दिवस पर जागरूकता कार्यक्रम का आयोजन किया गया, जिसका थीम था किडनी हेल्थ फॉर ऑल। इस कार्यक्रम का शुभारंभ कॉलेज प्रबंध निदेशक कृष्ण मुरारी सिंह, रजिस्ट्रार पवन सिंह, प्राचार्य डॉक्टर अरविंद प्रसाद, IGIMS नेफ्रोलॉजी और किडनी ट्रांसप्लांट के HOD doctor Om Kumar, IGIMS के professor doctor Amresh Krishna, doctor Swarnima Singh, doctor Farid Alam, doctor Arkpal Banerjee ने संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलन कर इसका उद्घाटन किया। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और Petrol डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम अड़तालीस हजार दो सौ पचास रुपए है। वहीं 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम बावन हजार छह सौ तीस रुपए है। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो सत्तर हजार दो सौ रुपए है। इसके साथ ही राजधानी पटना में Petrol की कीमत एक सौ पांच दशमलव नौ तीन रुपए प्रति लीटर और डीजल के दाम इक्यानवे दशमलव शून्य नौ रुपए प्रति लीटर है। वहीं अगर आज हम तापमान की बात करें तो अधिकतम इकतीस डिग्री सेल्सियस, वहीं न्यूनतम सोलह डिग्री सेल्सियस है।
कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है जितेंद्र ठाकुर, अजित कुमार, मोनू कुमार, रवि कुमार, उदल कुमार, विकास कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार होली को लेकर पटना पुलिस की तरफ से बढ़ाई जा रही चौकसी से हुड़दंगियों पर नकेल कसने में पुलिस कामयाब हो पाएगी या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। पटना की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।